Welcome to my channel S K knowledge class. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा bich ki duri gyat Karen, ठीक है ना। बिल्कुल अच्छा तरीका से मैं आपको बताऊंगा ताकि आपको बेहतर तरीका से समझ में आए और किसी भी सवाल को आप सॉल्व कर पाए, ठीक ना। देखिए इसमें अंक वगैरह चेंज हो सकता है, ठीक ना। करा कि बिंदु ए, a cos theta comma zero तथा zero comma a sine theta के bich ki duri nikale, ठीक ना। इसी में कहीं कहीं अंक दे देता है, दो गो आपको बिंदु देगा, वो अंक से कह देगा bich ki duri nikale, तो अंक से थोड़ा आसान होता है, लेकिन अगर एक्स वाई रहे कोस साइन रहे तो उसमें थोड़ा दिक्कत होता है, ठीक ना, समझिएगा। देखिए ई बिंदु हुआ आपका, ठीक ना, इसको हम लोग ए बिंदु मान लेते हैं। ए बिंदु आपका हो गया a cosθ comma zero, ठीक ना। इसको हम लोग बी बिंदु मान लेते हैं, बी बिंदु आपका हो गया zero comma a sine theta, ठीक ना। अभी पहला होगा एक्स, दूसरा होगा वाई, पहला होगा एक्स, दूसरा होगा वाई, लेकिन इसमें देखिए दोनों जगह एक्स है तो एगो को एक्स वन मानेंगे, ठीक ना, एगो को एक्स टू, एगो को वाई वन मानेंगे, एगो को वाई टू, ठीक ना। लिखेंगे एक्स वन बराबर एक्स वन बराबर a cosθ, a cosθ, ठीक। उसके बाद ई एक्स वन ई वाई वन, वाई वन आपका क्या हो जाएगा, वाई वन बराबर जीरो, फिर ई एक्स फिर वाई, तो इसे एक्स टू वाई टू मानेंगे, तो एक्स टू आपका क्या हो जाएगा, एक्स टू हो जाएगा जीरो, उसके बाद वाई टू क्या हो जाएगा आपका, वाई टू हो जाएगा a sinθ, ठीक, लिख लिए। अब bich ki duri जो सूत्र होता है उसको समझिएगा। bich ki duri, bich ki duri, bich ki duri बराबर सूत्र होता है आपका, bich ki duri बराबर जो सूत्र होता है, सूत्र होता है एक्स वन घटा एक्स टू का whole square plus plus Y one घटा वाई टू का होल स्क्वायर, इस पे रूट होता है, ठीक ना। अब बहुत लोग कहते होंगे कि एक्स टू घटा एक्स वन, देखिए एक्स टू घटा एक्स वन भी लिख सकते हैं, इसका whole square plus Y two घटा वाई वन भी लिख सकते हैं, इसका स्क्वायर अंडर रूट। दोनों में से किसी भी सूत्र को हम उपयोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत क्यों नहीं होता है, क्योंकि स्क्वायर जो लगा रहता है ना, तो माइनस में भी आता है तो उसको प्लस कर देता है, इसीलिए दिक्कत नहीं है। या आप यह सूत्र प्रयोग करिए, यह सूत्र प्रयोग करिए, आपका गलत नहीं होगा, ठीक ना। दोनों सूत्र का प्रयोग कर सकते हैं, जिसको जो करना है। लिखेंगे bich ki duri बराबर बीच, बीच की दूरी बराबर लिखेंगे एक्स वन घटा एक्स टू का whole square plus Y one घटा वाई टू का होल स्क्वायर, इस पे क्या देंगे, रूट डालेंगे, ठीक ना। अब देखिए, अब आपका एक्स वन, एक्स वन कितना है, a cos theta, a cos theta घटा एक्स टू, एक्स टू कितना है, जीरो है, जीरो, इसका whole square plus Y one घटा वाई टू, वाई वन कितना है, जीरो है, घटा वाई टू, वाई टू कितना है, a sine theta, a sine theta, इसका क्या करेंगे, होल स्क्वायर करेंगे और इस पे क्या है, रूट है, रूट देते चलना है आपको, ठीक ना, रूट छोड़ना नहीं है। अब आगे देखिए, अब ए कोस थीटा में जीरो तो घटेगा नहीं, कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, तो सीधा हो गया ए कोस थीटा का होल स्क्वायर। क्यों? क्योंकि देखिए जीरो तो घटेगा नहीं, तो इसका ए का भी स्क्वायर होगा ना, कोस का भी स्क्वायर होगा, तो जीरो घटेगा नहीं, जीरो अगर घटाएंगे तो फिर वही स-, स-, जो मान है वही रह जाएगा, जो अंक, अंक रहेगा, ठीक है ना। जीरो घटता है तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। तो ए कोस थीटा का होल स्क्वायर हो गया प्लस, और जीरो में अगर इसको घटाएंगे तो भी फर्क नहीं पड़ेगा, तो यानी कि हो जाएगा माइनस ए साइन थीटा का होल स्क्वायर, ठीक ना, यानी कि ए का भी स्क्वायर है और साइन का भी स्क्वायर है, इस पे है क्या, रूट है, रूट को नहीं छोड़ना है, ठीक ना। अब आगे देखिए, अब ए का भी स्क्वायर होगा, कोस का भी स्क्वायर होगा, तो a square cos square theta लिख देते हैं प्लस, और ये माइनस का स्क्वायर क्या हो जाएगा, प्लस ए, ए का भी स्क्वायर माइनस का स्क्वायर प्लस हो गया, हम पहले भी बताएं, ठीक है ना, माइनस का स्क्वायर प्लस होता है, और साइन स्क्वायर थीटा इस पे क्या है, रूट है, ठीक है ना, रूट भूलना नहीं है, बहुत बच्चे भूल जाता है हल करते वक्त, ठीक है ना। अब देखिए दोनों में ए स्क्वायर ए स्क्वायर मिल रहा है, तो ए स्क्वायर कॉमन ले लेंगे, क्या बचेगा, cos square theta plus sine square theta, इस पर है क्या, रूट है, ठीक। अब आगे देखिए, a square cos square theta plus sine square theta बराबर वन होता है सूत्र, याद रखिएगा, हम लिख देते हैं कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन, ठीक है ना, या उल्टा भी लिख सकते हैं, cos square theta plus sine square theta बराबर वन होता है, इस सूत्र याद रखिएगा, ठीक है ना। तो cos square plus sine square theta बराबर वन से गुना हो जाएगा ये अंडर रूट, ये क्या निकल जाएगा आपका, ये आपका निकल जाएगा ए स्क्वायर से गुना करेंगे एक को तो ए स्क्वायर ही आ जाएगा। ए स्क्वायर का मतलब क्या हुआ कि ए गुना ए, ठीक है ना, रूट, तो दो गो ए है तो एगो ए बाहर निकल जाएगा रूट से, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है ना। इसमें मात्रक लगा रहता है, ए मात्रक या इकाई लगा रहता है, क्योंकि इसमें सेंटीमीटर वगैरह नहीं ना होता है, तो ए मात्रक आपका आंसर हो गया। तो बीच की दूरी अगर इस तरह का सवाल दे निकालने तो इसी प्रकार बनाना है। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई तुरंत मिलता है।